नमस्कार साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने current heaven के यूट्यूब चैनल पर। साथियों, एक न्यूज़ है, CTET का न्यूज़ है, हम आपको बताते हैं, आप लोग अंत तक बने रहिएगा, आपको सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर कट सारी जानकारी दी जाएंगी इस वीडियो में। साथियों, CTET दिसंबर 2022 के लिए 20 जुलाई से लिए जाएंगे आवेदन। यह तो सूचना आप लोग कल का ही एक तरह से आर्टिकल है, मुजफ्फरपुर से संवाददाता इसको जारी किए हुए हैं, आप देख सकते हैं इसको न्यूज़पेपर में। लेकिन साथियों, कल एक नोटिस भी वायरल हो रहा था जिसमें बच्चे बहुत सारे परेशान हुए और कमेंट भी कर रहे थे कि सर शायद जो आपने बताया था सर कि अगस्त लास्ट तक आएगा नोटिफिकेशन, सर आपने शायद झूठ बताया था या फिर आपसे शायद गलत हो गई थी, और सर एक 20 जुलाई को नोटिस या एक तरह से वायरल हो रही है 20 जुलाई का, तो हमने उसको चेक किया साथी, उसमें कोई ऐसा नहीं था जो पिछली बार आपका एग्ज़ाम हुआ था CTET का, बस उसी को वो लोग एडिट कर दिए थे और साफ साफ वो चीज़ दिखाई दे रही थी वहाँ पे कि एडिटिंग की हुई है वहाँ पर। तो इस वजह से आप परेशान ना हो, क्योंकि ऑफिशियल ऐसा कोई नोटिस है ही नहीं अभी कि आपका CTET का नोटिफिकेशन आ गया है, ऐसा कोई नोटिफिकेशन अभी नहीं है। हाँ, हो सकता है कि दो चार दिन में हो, में भी पॉसिबिलिटी बन जाए कि 20 जुलाई को आ जाए, लेकिन अभी ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं है कि 20 जुलाई को ही आपका नोटिफिकेशन आने वाला है और 20 जुलाई से ही रजिस्ट्रेशन होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है साथी जो हमने सर्च किया। और देखिए यहाँ पर मुजफ्फरनगर से आपके कल के आर्टिकल में दिया गया था साथी, एक जो CTET का पेपर यहाँ पर लिखा गया है साफ साफ साथियों आप देख सकते हैं कि सीबीएसई ने जारी की नोटिस, 19 अगस्त तक आवेदन लिया जाएगा, 19 अगस्त तक आवेदन लिया जाएगा, यह हो सकता है साथी। और परीक्षा 15 नवंबर से 16 दिसंबर तक होगी या आयोजित तो होगी, यह चीज़ें बताई जा रही हैं। हमने तो आपको पहले ही कहा था साथी, लास्ट नवंबर से मे बी लास्ट दिसंबर तक हो सकता है आपके एग्जाम लिए जाएं, या फिर मिड दिसंबर से, सॉरी मिड नवंबर से लेकर लास्ट या फिर मिड दिसंबर तक आपके एग्जाम हो। लेकिन इसके लिए प्रियोरिटी भी तो कुछ होनी चाहिए साथी, इसके लिए नोटिफिकेशन तो निकालना चाहिए उनको ऑफिशियल। तो ऑफिशियल डाटा या नहीं है कुछ, क्योंकि आर्टिकल हर बार सही नहीं होते हैं। आपने देखा कितनी बार उन्होंने ये शिक्षक भर्ती के लिए निकाला आर्टिकल कि शिक्षक भर्ती बहुत जल्द होगी, सत्तानवे हज़ार पे होगी, इक्यावन हज़ार पे होगी, उन्नीस हज़ार पे होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं उन्होंने साबित कर पाया और अभी तक शिक्षक भर्ती लटकी की लटकी पड़ी है साथी। बहुत सारी चीज़ आर्टिकल में आती हैं लेकिन वह सच्चाई नहीं होती है जब तक ऑफिशियल कोई नोटिस नहीं आता है। हम आपको झूठे या फिर झूठे अंधेरे में नहीं रख सकते साथी आपको हम। और जो भी बच्चे CTET UPTET के फोकस नहीं किए हैं, UPTET CTET दोनों पे फोकस कर लें साथी, क्योंकि लास्ट अगस्त तक, लास्ट अगस्त तक पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है साथी, पूरी सच्चाई है कि लास्ट अगस्त तक आना तय है नोटिफिकेशन, चाहे UPTET हो चाहे CTET हो। नहीं लास्ट अगस्त तो लास्ट अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक आपका आ जाएगा नोटिफिकेशन। एक महीने तक लगभग 20 से 25 दिन तक आपका रजिस्ट्रेशन होगा। उसके बाद साथ ही लास्ट नवंबर के आसपास में आपके UPTET के एग्जाम होंगे और तभी से हो सकते हैं उसके एक दो दिन, दस दिन, एक हफ्ते पहले आगे पीछे से आपका CTET स्टार्ट हो जाए पेपर। तो आप लोग तैयार रहें, बहुत जल्द ही आएगा सारी सारी चीज़ें। बहालियाँ तो होने वाली नहीं है अभी फ़िलहाल में, बहालियाँ भी में भी पॉसिबिलिटी बनेगा नेक्स्ट ईयर। इससे पहले आप लोग UPTET CTET निकाल लें और किसी भी अंधेरे में न रहें, सच्ची घटना पे ध्यान दें साथी। यह रही पूरी सच्चाई, इसमें आप देख सकते हैं ये आर्टिकल लिखा गया, आपको बताया जा रहा है बारह सौ रुपये जमा करने ही होंगे आपको। जो बच्चे कह लीजिए कि जो बच्चे जनरल वाले हैं, जनरल कैटेगरी के हैं, ओबीसी कैटेगरी के, उन्हें बारह सौ रुपये फॉर्म भरने में लगेंगे और प्लस ऐसे बच्चे एस सी एस टी वाले दिव्यांग बच्चे पाँच सौ रुपये लगेंगे। इस तरह ऐसे बताया जा रहा है। और दोनों पेपर के लिए जो बच्चे एस सी एस टी वाले हैं उनके लिए छः सौ लगेंगे। यह बातें बताई जा रही हैं यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं साथी, आपका भी नोटिफिकेशन नहीं आया। नोटिफिकेशन के लिए बहुत सारे बच्चे कहेंगे भी सर नोटिफिकेशन फिर कब तक आएगा, तो आपको बता देते हैं साथी लास्ट अगस्त तक आप फाइनली वेट करिए और लास्ट अगस्त तक आपके नोटिफिकेशन आने की पूर्ण संभावनाएं बन रही, नहीं तो पंद्रह सितंबर के पहले पहले। और एग्जाम आपका वही लास्ट नवंबर जो अभी तक देखा जा रहा था उसी आधार पर अगर देखा जाए तो लास्ट नवंबर का ही आपका एग्जाम होगा, अगर कोई दुविधा ना रही तो। अन्यथा कंडीशन में पिछली बार भी तो पेपर लीक हुआ था जिसकी वजह से जनवरी में एग्जाम लिया गया था। मे भी ऐसा कुछ भगवान न करें, ऐसा कुछ हो, आ, आपका समय से पेपर हो जाए और आप लोग भी आगामी शिक्षक भर्ती में एलिजिबल हो जाएं। साथ ही अभी तक आप शिक्षक आप लोग आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिससे कि आगामी सारे जो नोटिफिकेशन आपको सही जानकारी इस पर मिल सके। और साथ ही बेल आइकन पे भी जरूर क्लिक करिएगा नोटिफिकेशन के लिए। और आप लोग को अगर नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है साथ ही तो आप लोग टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। और सारे के सारे आपको UPTET CTET के जो क्लास हैं साथी प्लेलिस्ट में उपलब्ध हैं सभी सब्जेक्ट के, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, तो ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद मित्रों।